हेलो एवरीवन, आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे कि अगर आप कोई रिपोर्ट दर्ज कराते हैं तो उस पर एक्यूज की गिरफ्तारी होगी नहीं होगी कैसे पता चलेगा। अगर आप कोई एनसीआर दर्ज होती है आपकी रिपोर्ट के रूप में तो उस मामले में कोई आपको इन्वेस्टिगेशन ऑर्डर कराना है या फिर उस पर कार्रवाई नहीं हो रही है तो कार्रवाई आपको करानी है तो कैसे होगी, क्या उसकी फॉर्मेलिटीज़ है, कैसे उसकी ड्राफ्टिंग वगैरह कैसे होती है, नए वकील है वो सब क्या करेंगे, तो वो सारा कुछ इस वीडियो में आपको बताऊंगा। वीडियो काफ़ी इंटरेस्टिंग है क्योंकि हर वीडियो मेरा एक अलग चीज़ लेकर के मैं आता हूँ। कोई चीज़ ऐसी नहीं कि साधारण होती है, हर चीज़ में ऐसी चीज़ें होती हैं जो कहीं ना कहीं लोग नहीं समझ पाते, जिसकी वजह से लोग मतलब कि लोग गलतियां कर बैठते हैं। तो ये वीडियो काफ़ी इंपॉर्टेंट है, पूरा देखिएगा, काफ़ी कुछ समझ में आने वाला है। सब कुछ मैं आपको ए टू जेड करके आपको बताऊंगा, कहीं पर भी कोई भी कन्फ्यूज़न नहीं होने वाला है। वीडियो शुरू करने से पहले मैं आपको बता दूं कि अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो वीडियो के नीचे दिए गए सब्सक्राइब बटन पर क्लिक करके इस चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। उसके बाद बेल आइकन को भी प्रेस कर दीजिए ताकि हमारे द्वारा अपलोड की हुई वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिल सके। तो चलिए वीडियो शुरू करते हैं। सबसे पहली बात यह है कि अगर आप कोई रिपोर्ट दर्ज कराते हैं तो ये आपको कंफर्म ये पता होना चाहिए कि आपकी रिपोर्ट किस रूप में दर्ज की जा रही है। आसानी के लिए मैं आपको बता दूं कि अगर आपकी रिपोर्ट एफआईआर के रूप में दर्ज की जा रही है, उसको पढ़ें, ऊपर देखें टाइटल में क्या लिखा है, फर्स्ट इन्फॉर्मेशन रिपोर्ट अगर लिखा है तो समझ लीजिए कि उस मामले में पुलिस को पुलिस अपने आप उस मामले में कार्रवाई करेगी। लेकिन अगर आपकी रिपोर्ट एनसीआर के रूप में यानी कि नॉन कॉग्निजेबल रिपोर्ट के रूप में लिखी जा रही है, सब सबसे ऊपर टॉप पे लिखा होता है एनसीआर नॉन कॉग्निजेबल रिपोर्ट, अगर इस तरह से आपकी रिपोर्ट दर्ज कराई जा रही है तो समझ लीजिए कि आपकी जो रिपोर्ट दर्ज हुई है वो एनसीआर के रूप में दर्ज हुई है। उस मामले में पुलिस को किसी भी तरह का कोई भी इन्वेस्टिगेशन करने का अधिकार है ही नहीं। आप तो ये सोचेंगे कि आपने रिपोर्ट दर्ज करा दी है, पुलिस कार्रवाई कर रही होगी, लेकिन पुलिस को कोई अधिकार है ही नहीं कार्रवाई करने का। आप घर पे बैठ गए, पुलिस थाने में बैठी हुई है, कुछ भी होने वाला नहीं है। आप फिर अधिकारियों के चक्कर काटते पड़ेंगे, कार्रवाई नहीं हो रही, कार्रवाई नहीं हो रही। तो इसका तरीका ये है कि अगर कोई एनसीआर दर्ज होती है तो उस मामले में क्या है, अगर मारपीट से रिलेटेड है, छेड़छाड़ से रिलेटेड है, तो उस मामले में अगर किसी भी तरह से अगर पुलिस ने उस मामले में एनसीआर दर्ज कर दी है, वैसे तो पुलिस को चाहिए कि जो भी संबंधित सेक्शन है उसके तहत वो रिपोर्ट दर्ज करे, लेकिन अगर आपकी रिपोर्ट एनसीआर के रूप में दर्ज हो रही है तो आप जो है मेडिकल परीक्षण ज़रूर कराएं। पुलिस से कहें कि आपके चोटें आई हैं या फिर इस तरह का मामला है, आपको मेडिकल परीक्षण कराना है, तो पुलिस आपका मेडिकल परीक्षण कराएगी। ठीक है, उसकी कॉपी ले लें अगर हो सके, आपको मिल सके तो मेडिकल परीक्षण की। सरकारी अस्पताल में मेडिकल परीक्षण होगा, ठीक है, कहीं प्राइवेट कहीं जाने की ज़रूरत नहीं है। अब आपकी एनसीआर दर्ज हो चुकी है, आपने मेडिकल परीक्षण करा रखा है। मेडिकल परीक्षण में अगर संगीन चोटें हैं, ठीक है, तो उस मामले में जब आप एक वकील की मदद से 155 टू का ऑर्डर कराएंगे तो जो भी मेडिकल रिपोर्ट है उसके अकॉर्डिंग अगर संगीन चोटें हैं, आई मीन संज्ञेय चोटें हैं, तो उस मामले में जैसे कि मान लीजिए कि किसी का अंग भंग हुआ है मारपीट के दौरान, लेकिन पुलिस ने नॉर्मल सेक्शनों में एनसीआर दर्ज कर रखी है, जबकि पुलिस को एफआईआर दर्ज करनी चाहिए थी, लेकिन पुलिस ने एनसीआर दर्ज कर रखी है। तो मेडिकल जो रिपोर्ट है उसके बिहाफ पर जब आप उस एनसीआर पर 155 टू का आदेश कराने के लिए कोर्ट में जाएंगे कि इस पर इन्वेस्टिगेशन किया जाए, इस, ये जो एनसीआर दर्ज हुई है उस पर, तो पुलिस क्या करेगी, जो एनसीआर दर्ज हुई है उस पर मेडिकल रिपोर्ट के अकॉर्डिंग उस एनसीआर को एफआईआर में कन्वर्ट कर देगी। अगर चाहे धारदार हथियार से हमला किया गया हो, चाहे हड्डी फ्रैक्चर हुई हो, चाहे अंग भंग हुआ हो, तब आपकी जो एनसीआर है वो एफआईआर के रूप में कन्वर्ट हो जाएगी। और यहाँ पर अगर मान लीजिए कि कोई सेक्शन ऐसा ऐड हो रहा है जिसमें एक्यूज्ड की गिरफ्तारी करना ज़रूरी है, जैसे कि कोई ऐसा सेक्शन है जिसमें सात साल से अधिक की सज़ा है, तो उस मामले में एक्यूज्ड की गिरफ्तारी होगी। एग्जाम्पल के तौर पे आईपीसी की धारा 326, किसी का अंग भंग कर देना, अगर इस तरह की कोई चोट आई है जिसमें किसी का अंग भंग हो गया है तो उस मामले में एक्यूज्ड की गिरफ्तारी होगी। एनसीआर दर्ज हो रही है, लेकिन जब वो एफआईआर में कन्वर्ट होगी, जब उस पर इन्वेस्टिगेशन ऑर्डर हो जाएगा और जब 326 का सेक्शन जोड़ेगा तो उस एक्यूज्ड की गिरफ्तारी होगी। और मेडिकल रिपोर्ट है तो उस मामले में पुलिस को अपनी पूरा इन्वेस्टिगेशन करके कोर्ट में अपनी फाइनल रिपोर्ट के रूप में चार्जशीट ही लगानी पड़ती है। हमें ज़्यादातर मामलों में चार्जशीट लगती है जिस मामले में मेडिकल होता है। तो अब मान लीजिए कि आपने चाहे एनसीआर दर्ज कराई हो या फिर एफआईआर दर्ज कराई हो, अगर एनसीआर दर्ज कराई है उस पर आपने इन्वेस्टिगेशन ऑर्डर भी कर दिया है, करा दिया है, फिर भी पुलिस आपकी दर्ज कराई हुई रिपोर्ट पर या फिर आपकी इन्वेस्टिगेशन ऑर्डर पर भी अगर पुलिस कोई कार्रवाई नहीं करती नज़र आ रही है तो आप कैसे मतलब कि पुलिस को मोटिवेट कर सकते हैं कार्रवाई करने के लिए, या फिर आप कैसे जान सकते हैं कि पुलिस उस मामले में जो आपने दर्ज कराया था या फिर आपके अगेंस्ट जो चल रहा है उस मामले में अगर कोई इन्वेस्टिगेशन हो रहा है तो इन्वेस्टिगेशन किस स्टेज तक पहुंचा है, या फिर पुलिस कोई कार्रवाई नहीं कर रही है तो उसको आप एक प्रेशर दे सकते हैं उस मामले पर इन्वेस्टिगेशन करने के लिए या फिर कार्रवाई को आगे बढ़ाने के लिए। वो तरीका ये है कि आपका वकील संबंधित रिपोर्ट्स जो भी है उस संबंध में थाना, जो भी संबंधित थाना है वहाँ से उस मामले में प्रोग्रेस रिपोर्ट मांग लेगा मजिस्ट्रेट के थ्रू, कोर्ट के थ्रू, जिसको हम बोलते हैं प्रोग्रेस रिपोर्ट। प्रोग्रेस रिपोर्ट पर मैंने पहले से वीडियो बनाया है, अगर आप कहेंगे तो इस पर मैं एक ड्राफ्टिंग वीडियो भी बना दूंगा कि किस तरह से आपको डॉक्यूमेंट तैयार करके कोर्ट में प्रस्तुत करने हैं और कैसे आप सीआरपीसी की धारा 155 टू का आदेश कराएंगे, कैसे आप प्रोग्रेस रिपोर्ट कोर्ट से मांगेंगे, वो सारा कुछ मैं आपको वीडियो में आपको बता दूंगा अगर आप कहेंगे। वैसे मैंने इस पर एक टेम्परेरी वीडियो बनाया है, मतलब एक ऐसे जल्दबाजी में वीडियो बना दिए हैं, अगर आप वो देखना चाहें तो वो आप देख सकते हैं, चैनल पे ही आपको मिल जाएंगे। जैसे ही आप सर्च करेंगे प्रोग्रेस रिपोर्ट तो मे बी हमारे चैनल से संबंधित वीडियोस आ जाएंगे, उनको आप देख सक कर देख सकते हैं और जान सकते हैं कैसे आपको प्रोग्रेस रिपोर्ट मंगानी है, कैसे आपको एक सौ पचपन टू का आदेश करना है। अगर आप कहेंगे तो स्पेशली मैं इन टॉपिकों पर स्पेशल वीडियो बना दूंगा। सो गाइस, ये था पूरा video. I hope you like this video. Video पसंद आया हो तो लाइक कर दीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। चलिए मिलता हूँ एक नई वीडियो के साथ, तब तक के लिए जय हिंद।